नमस्कार, स्वागत है आपका Sansad TV पर। मैं हूं मनोज वर्मा और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Mudda Aapka. आज हम बात करेंगे देश की पहली वाटर मेट्रो सर्विस की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को कोच्चि में भारत की पहली वाटर मेट्रो सर्विस का उद्घाटन किया। पोर्ट सिटी कोच्चि में तैयार की गई यह मेट्रो कोच्चि सिटी के आसपास के 10 टापुओं को जोड़ेगी। इस योजना से केरल में जल परिवहन को विस्तार मिलेगा, राज्य में पर्यटन की गतिविधियों को बढ़ाने में मदद मिलेगी। करीब 1136 करोड़ रुपए की परियोजना को केरल के लिए ड्रीम प्रोजेक्ट कहा जा रहा है। इस प्रोजेक्ट को गवर्नमेंट ऑफ केरल और केएफडब्लू ने फंड किया है। केएफडब्लू एक जर्मन फंडिंग एजेंसी है। भारत की पहली वाटर मेट्रो सर्विस क्यों महत्वपूर्ण है, Mudda Aapka में इस पर चर्चा करेंगे, उसे समझने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ इस समय स्टूडियो में मौजूद हैं school of planning and architecture के पूर्व निदेशक प्रोफेसर P.S.N Rao साहब। राव साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। साथ ही हम बात करेंगे नीति आयोग के पूर्व सचिव Yaduvendra Mathur जी से। माथुर जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है Sansad TV पर। जाहिर सी बात है, ये योजना खासी महत्वपूर्ण है। कहा जाता है जब एक रेल या सड़क बनती है तो अपने साथ कई सपने भी लेकर आती है। सपने विकास के, सपने रोजगार के, सपने जुड़ाव और सपने खुशहाली के। आज देश भर में तेजी से फैलता रेल और सड़कों का जाल एक बड़ा कदम है उन आंखों के सपनों को पूरा करने की ओर जो बरसों से उम्मीद लगाए बैठे थे। मंगलवार को केरल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने केरल की पहली vande bharat train को हरी झंडी दिखाकर एक उम्मीदों के सफर की शुरुआत की। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट।
ये तस्वीरें आत्मनिर्भर होते भारत की हैं, तेजी से विस्तार होते रेलवे सेक्टर की हैं। मंगलवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने केरल की पहली vande bharat train को हरी झंडी दिखाई। ट्रेन केरल के तिरुवनंतपुरम से कासरगोड के बीच चलेगी। ये रेलगाड़ी उत्तर और दक्षिण केरल के 11 जिलों को जोड़ेगी। ये ट्रेन तिरुवनंतपुरम, कोल्लम, कोट्टायम, एर्नाकुलम, त्रिशूर, पालक्कड़, पठनमथिट्टा, मल्लपुरम, कोझिकोड, कन्नूर और कासरगोड को कवर करेगी। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कनेक्टिविटी के जरिए देश में बदलाव लाने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि पिछले 9 वर्षों से भारत में कनेक्टिविटी के इंफ्रास्ट्रक्चर पर अभूतपूर्व स्पीड और स्केल पर काम किया जा रहा है।
बीते 9 वर्षों में भारत में कनेक्टिविटी के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए अभूतपूर्व स्पीड और अभूतपूर्व स्केल पर काम किया जा रहा है। इस साल के बजट में भी हमने 10 लाख करोड़ रुपए से अधिक इंफ्रा पर खर्च करना तय किया है। आज हम देश में पब्लिक ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक्स सेक्टर का पूरी तरह से कायाकल्प कर रहे हैं। हम भारतीय रेल के स्वर्णिम युग की तरफ बढ़ रहे हैं। 2014 से पहले kerala के लिए जो औसतन रेल बजट रहता था, अब उसमें 5 गुना से भी ज्यादा वृद्धि की ऑलरेडी हमने व्यवस्था कर दी है।
प्रधानमंत्री मोदी ने तिरुवनंतपुरम में 3,200 करोड़ रुपए से अधिक की विभिन्न परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया। इसमें सबसे ज्यादा विकास कार्य रेलवे से जुड़े हैं। पीएम ने डिंडीगुल, पलानी, पलक्कड़ खंड का रेल विद्युतीकरण का काम राष्ट्र को समर्पित किया। इसके अलावा तिरुवनंतपुरम, कोझिकोड, वर्कला, शिवगिरी रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास और निमोन व कोचुवेली सहित तिरुवनंतपुरम क्षेत्र के व्यापक विकास और तिरुवनंतपुरम शोरानूर खंड की सेक्शनल गति में वृद्धि की परियोजनाओं की आधारशिला शामिल हैं। प्रधानमंत्री ने देश के पब्लिक ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक सेक्टर को पूरी तरह से आधुनिक बनाने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि देश की रेलवे का स्वर्णिम युग शुरू हो चुका है।
kerala में गेज परिवर्तन, डबलीकरण और इलेक्ट्रिफिकेशन के अनेक प्रोजेक्ट पूरे हुए हैं। आज भी तिरुवनंतपुरम सहित kerala के 3 स्टेशनों को आधुनिक बनाने का काम शुरू हुआ है। ये स्टेशन सिर्फ रेलवे स्टेशन ही नहीं है, बल्कि मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट हब बनेंगे। vande bharat express जैसी आधुनिक ट्रेन भी एस्पिरेशनल इंडिया की पहचान है। आज हम ये सेमी हाई स्पीड ट्रेन इसलिए चला पा रहे हैं क्योंकि भारत का रेल नेटवर्क तेजी से बदल रहा है, अधिक स्पीड के लिए तैयार हो रहा है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संघवाद को लेकर सरकार के रुख को एक बार फिर साफ किया। उन्होंने कहा कि सरकार राज्यों के विकास को देश के विकास का सूत्र मानती है। प्रधानमंत्री ने केरल की धरती से कहा कि केरल का विकास होगा तो देश का विकास और तेज होगा और केंद्र सरकार इस सेवा भावना के साथ काम कर रही है। Bureau report, Sansad TV.
और अब बात करते हैं देश की पहली वाटर मेट्रो की। मंगलवार को देश को पहली वाटर मेट्रो की सौगात मिली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोच्चि में देश को पहली वाटर मेट्रो समर्पित की। ये मेट्रो दूसरी मेट्रो से बेहद ही अलग है, क्योंकि अब तक आपने केवल पटरियों पर चलने वाली मेट्रो देखी होगी, लेकिन अब पानी पर चलने वाली मेट्रो का लुत्फ उठा सकेंगे। क्या कुछ खास है, क्या है इस मेट्रो के मायने, देखते हैं ये रिपोर्ट।
नल्लवराय मलयाली स्नेहितरे नमस्कारम।
मौका खास था तो लोगों से जोड़ने का अंदाज भी कुछ खास रहा। केरल के कोच्चि में देश की पहली वाटर मेट्रो की शुरुआत हुई, जो पानी के ऊपर दौड़ेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोच्चि वाटर मेट्रो राष्ट्र को समर्पित की। कोच्चि शहर के साथ संपर्क के लिए बैटरी से चलने वाली इलेक्ट्रिक हाइब्रिड नौकाओं के जरिए कोच्चि के आसपास के 10 द्वीपों को जोड़ने वाली ये अपनी तरह की अनूठी पहल है।
कोच्चि वाटर मेट्रो का जो प्रोजेक्ट है वो भी मेड इन इंडिया है, यूनिक है। इसके लिए जो जरूरी बोट्स बनाई गई हैं उसके लिए मैं कोची शिपयार्ड को भी बधाई देता हूं। वाटर मेट्रो से कोच्चि के इर्द गिर्द के अनेक द्वीपों में रहने वाले साथियों को सस्ता और आधुनिक ट्रांसपोर्ट मिलेगा। ये जेटी, बस टर्मिनल और मेट्रो नेटवर्क के बीच इंटर मॉडल कनेक्टिविटी भी प्रदान करेगी। इससे कोच्चि की ट्रैफिक समस्याएं भी कम होगी और बैक वाटर टूरिज्म को भी नया आकर्षण मिलेगा। मुझे विश्वास है kerala में हो रहा ये प्रयोग देश के अन्य राज्यों के लिए भी मॉडल बनेगा।
कोच्चि वाटर मेट्रो का प्रोजेक्ट मेड इन इंडिया है। वाटर मेट्रो के जरिए कोच्चि के इर्द गिर्द अनेकों द्वीपों पर रहने वाले लोगों को सस्ता और आधुनिक ट्रांसपोर्ट मिलेगा। वाटर मेट्रो के मिलने से कोच्चि को ट्रैफिक समस्या से भी निजात मिलेगी। साथ ही अब कोच्चि बैकवाटर पर्यटन को भी नया आकर्षण मिलेगा।
देश के पब्लिक ट्रांसपोर्ट को, अर्बन ट्रांसपोर्ट को आधुनिक बनाने के लिए हमने एक और दिशा में भी काम किया है। हमारा प्रयास स्थानीय परिस्थितियों के अनुकूल मेड इन इंडिया समाधान देने का है। सेमी हाई स्पीड ट्रेन हो, रीजनल रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम हो, रोरो फेरी हो, रोपवे हो, जहां जैसी जरूरत वहां वैसा सिस्टम तैयार किया जा रहा है। आज आप देखिए, Vande Bharat express made in India है। आज देश भर के अनेक शहरों में जो मेट्रो का विस्तार हो रहा है वो मेक इन इंडिया के तहत है। छोटे शहरों में मेट्रो लाइट और अर्बन रोपवे जैसे जैसे प्रोजेक्ट भी बनाए जा रहे हैं।
केंद्र सरकार लगातार देश के पब्लिक ट्रांसपोर्ट को आधुनिक बनाने की दिशा में राज्यों के साथ मिलकर काम कर रही है। सरकार की लगातार कोशिश है कि स्थानीय परिस्थितियों के अनुकूल मेड इन इंडिया समाधान दिया जाए। देश में सेमी हाई स्पीड ट्रेन हो, रो रो फेरी हो या फिर रोपवे, जहां जैसी जरूरत वहां वैसा सिस्टम तैयार किया जा रहा है। Bureau report, Sansad TV.
जाहिर तौर पे भारत की पहली वाटर मेट्रो के क्या मायने हैं, क्यों महत्वपूर्ण है, खासतौर से पर्यटन की दृष्टि से, आवागमन की दृष्टि से इसके क्या असर रहेंगे, क्या इसका असर होगा? आ, प्रोफेसर राव हमारे साथ इस समय स्टूडियो में। राव साहब, मैं आपसे समझना चाहता हूं क्योंकि पहली वाटर मेट्रो के मायने जो हैं, जाहिर तौर पे हर कोई जानना चाहेगा, पहली बार भारत में इतना बड़ा प्रयोग हो रहा है, इसको आप कैसे देखते हैं? आर्थिक दृष्टि से, पर्यटन की दृष्टि से कितना महत्वपूर्ण है विकास की दृष्टि से यह पहल?
जी, ये जो वाटर मेट्रो बना रहे हैं ये पहली बार हमारे देश में हो रहा है और पूरा विश्व में अगर देखें तो बहुत ही कम देशों में ये उपलब्ध है। और कोच्चि शहर जो है पूरा केरल प्रदेश के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट कमर्शियल सेंटर है और यहाँ पे शहर के अलावा बहुत सारे छोटे-छोटे द्वीप हैं जहाँ पे बहुत सारे लोग रहते हैं वहाँ पे, और वहाँ पे फिशिंग भी होता है और बहुत सारे कमर्शियल एक्टिविटीज़ होते हैं, लोगों का लगातार आना जाना होता है।
जी।
तो अभी आज की तारीख में पुराने किस्म के बोट्स में लोग जा रहे हैं या सड़क में जाते हैं तो बहुत राउंड अबाउट वे में जाना पड़ता है, तो उसमें बहुत सारा समय व्यर्थ होता है और उसमें बहुत सारा पोल्यूशन भी होता है। अभी ये जो वाटर मेट्रो जो लाए हुए हैं, इसमें एक तो समय कम समय में आप पहुंच सकते हैं, आराम से पहुंच सकते हैं, पूरा एयर कंडीशनड मेट्रोज हैं ये, और बड़े हैं, बूढ़े हैं, छोटे हैं, व्यापारी हैं, इन सब अपना सामान लेके जा सकते हैं और ज़्यादा महंगा भी नहीं है। और इसमें एक वीकली पास है, एक मंथली पास है, तीन महीने का भी पास है।
जी।
उसमें काफ़ी कम दाम में आप बहुत ही अच्छी तरीके से कंफर्टेबल वे में आप ट्रांसपोर्टेशन कर सकते हैं। तो ये इकोनॉमी के लिए और लोगों को कंफर्ट के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, ये पहली बात। दूसरी बात ये है कि कोच्चि में बहुत सारे टूरिस्ट आते हैं, क्योंकि कोच्चि का जो बैकवाटर्स जो है वो एक सुंदरता का एक एक अलग ही एक एक्सपीरियंस है, तो उसको देखने के लिए भी बहुत सारे लोग आते हैं। तो उनके लिए भी काफ़ी ये अट्रैक्टिव चीज़ें होंगी। वहाँ पे फिशिंग नेट्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो ये सब देखने के लिए उस इकोनॉमी को बहुत बूस्ट होगा और जो लोग वहाँ पे आएंगे और भी खर्चा करेंगे तो वहाँ पे लोकल इकोनॉमी को काफ़ी फ़ायदा होगा और इसमें पोल्यूशन जो है बहुत कम होगा। तो इसलिए ये ये बिल्कुल नया दिशा में ट्रांसपोर्टेशन को, मोबिलिटी को एक बिल्कुल नया रूप और नया दिशा दे रहे हैं ये प्रोजेक्ट। तो ये ये बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट है मैं मानता हूँ और ये जितना जल्दी ये
जी। जाहिर तौर पे देश के विकास को, देश के जो आर्थिक हमारा ढांचा है उसको एक नई दिशा प्रदान कर सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
Yaduvendra Mathur जी, मैं आपसे ये जानना चाहूंगा, ये बात ठीक है कि भारत की पहली वाटर मेट्रो की शुरुआत केरल में हुई, लेकिन साथ ही अगर मेट्रो की हम बात करें, ईज ऑफ लिविंग के लिहाज से मेट्रो सेवाएं कितनी मददगार हैं, खास तौर से कैसे मेट्रो के विस्तार से बदल रही है शहरों की तस्वीर, इस पहलू को आप कैसे देखते हैं?
धन्यवाद, ये बहुत ही प्रासंगिक मुद्दा है और पूरी तरह से अगर आप देखें तो बहुत वर्ष पहले उन्नीस सौ चौरासी में कैलकाटा में मेट्रो आ गई थी, लेकिन चौरासी के बाद वो गति सिर्फ दिल्ली में हुई और, और राज्यों के बड़े शहरों को कोई पहल मतलब कुछ गति नहीं पकड़ पाई।
जी।
लेकिन आप देखें दो हज़ार पंद्रह में नीतिगत बदलाव जो आया, बहुत बड़ा बदलाव आया और उन्होंने राज्य सरकारों को केंद्र सरकार ने पूरी तरह से इन्वॉल्व किया।
जी।
तो जो सबसे इंपॉर्टेंट कोऑपरेटिव फेडरलिज्म जो नीति आयोग से मैं जुड़ा रहा उस समय हम लोग निकटता से देख रहे थे कि किस तरह से जो पूरी ट्रांसपोर्टेशन की जो समस्या, जो ईज ऑफ लिविंग आपने कहा, और पूरे देश की अर्थव्यवस्था को ये एक तरह से बाधित कर रही थी, जो गति एक डेवलपिंग इकोनॉमी को मिलती है वो लिटरली कितनी जल्दी आप गंतव्य तक पहुंचे।
जी।
तो बड़े शहरों में गांव से और दूरस्थ ग्रामीण एरिया से लोग सस्ते दरों में गांव से शहर आ जाते थे, लेकिन शहर से फिर उनको दस पंद्रह किलोमीटर शहर के अंदर अगर कहीं जाना पड़ता तो लगभग पांच गुना आठ गुना उनका खर्चा शहर के अंदर के ट्रांसपोर्टेशन में गरीब आदमी का हो जाता है, रोजगार के लिए आता है, बच्चे कॉलेज पढ़ने आते हैं।
जी।
तो ये बात केंद्र सरकार की भारतीय रेल थी तो उसके दाम कम थे और भाड़ा भाड़ा रेलवे में थोड़ा बढ़ा के रखा क्रॉस सब्सिडाइजेशन के लिए, लेकिन शहरों ने केवल बसें चलाई कि उस स्टेट गवर्नमेंट्स का सोच बसों तक था और वो बसों का सामंजस्य रेलवे स्टेशन से बैठ नहीं पाया, वो लैंड भारत सरकार की थी और बसें स्टेट गवर्नमेंट की थी। तो ये एक हालांकि पता तो सबको महसूस सब लोग करते थे, लेकिन कुछ भावी कदम नहीं उठाए गए।
जी।
दो हज़ार पंद्रह के बाद ये संकल्प ले लिया गया कि पचास शहरों में तो मेट्रो आएंगे और वो भी केंद्र सरकार और राज्य सरकार जॉइंट वेंचर में स्पेशल पर्पस व्हीकल बनाएंगे और उस स्पेशल पर्पस व्हीकल से ये कनेक्टिविटी की एक पूरी एक पूरी नई कहानी लिख दी गई है। अब आप देखिए कि लगभग 25 शहरों में तो मेट्रो के प्रोजेक्ट्स काफी एडवांस स्टेज में हैं और जैसा आज प्रधानमंत्री जी ने फिर इंगित किया कि जहां जो स्थानीय आवश्यकता होगी उसके हिसाब से कनेक्टिविटी दी जाएगी। कोई केवल मेट्रो जो रेलों पे दौड़ती है, बड़ी मेट्रोज, छोटी मेट्रोज जिसको मेट्रो लाइट और मेट्रो नियो और ये वाटर मेट्रो और रोपवेज की बात कर रहे हैं, तो लास्ट माइल कनेक्टिविटी पे पहली बार इतनी गंभीरता से ध्यान दिया जा रहा है, जो प्रत्यक्ष रूप से ईज ऑफ लिविंग में और बचत में, सहूलियत में और गति, पूरे देश की इकोनॉमी को जो गति मिलेगी वो इस तरह के कनेक्टिविटी के प्रोजेक्ट से ही मिलेगी।
जी
राज्य सरकारें भी पूरी तरह समझ गई हैं और जैसा केरल ने दिखाया और बहुत सारे राज्य आगे आ गए हैं, तो ये गति।
जी आ, जी माथुर साहब, जी माथुर साहब, एक बात मैं आपसे और समझना चाहता हूं, क्योंकि ये नीतिगत एक बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है।
हाँ,
पहले इस तरह के जो प्रोजेक्ट आते थे उसमें कहीं ना कहीं विदेशी प्रोजेक्ट्स की छाप देखने को अधिक मिलती थी, लेकिन अब मेड इन इंडिया की बात हो रही है। बात चाहे देश में केरल में शुरू हुई देश की पहली मेट्रो वाटर ट्रेन की बात हो या vande bharat train की बात हो, इस तरह का एक बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है। इस पहलू को आप कैसे देखते हैं?
बहुत बिल्कुल सही प्रश्न और बिल्कुल सही आपने, मैं अब आता इसी बात पे कि जो हमारे कॉन्फिडेंस था कि हम भारतीय इंजीनियर्स बेहद बढ़िया, आप देखिए विश्व की सभी कंपनी सब हमारे भारतीय टेक्निकल कॉम्पिटेंस है, तो भारत में किन्हीं वजह से ये कुछ विदेशी कंपनीज ने ये रेलवे सेक्टर में, मेट्रो सेक्टर में अपनी पकड़ बना रखी थी। ठीक है, वित्त पोषण जैसे अभी केएफडब्ल्यू से हुआ है कोचिन का, लेकिन कोचिन शिपयार्ड ने बनाया है, पूरी टेक्नोलॉजी है इनके पास।
जी।
इसी तरह से जो इंजीनियरिंग है, डीपीआरस बनाने का काम है, प्रोजेक्ट कंसल्टेशन जो पीएमसी का काम है, तो इंडियन इंजीनियरिंग जिस तरह से made made in India, manufacture in India, उसी तरह से जो सर्विस सेक्टर है, इंजीनियरिंग सर्विसेज जो, वो भी भारत में होने लगेगा। ये ये अब काम और थोड़ा गति पकड़नी चाहिए। और आपने बिल्कुल सही कहा कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम आ गई है। पहले रेलवे ने लोकोमोटिव्स बनाने का काम इंडिया में चालू कर दिया, अब अभी गुजरात में एक और बड़ी फैक्ट्री पड़ी है, तो लगभग 100 लोकोमोटिव वो बनाएंगे और फिर 10-15 साल में कॉन्ट्रैक्ट है, उनके 1000 लोकोमोटिव भारतीय रेल खरीद लेगा। तो पूरी तरह से जो इकोनॉमी को गति मिलेगी, ग्रोथ की जो ट्रेजेक्ट्री है वो इस सोच के साथ हम वर्ल्ड से बेस्ट भी लाएं, लेकिन हम अपने कैपेबिलिटीज को भी डाउट नहीं करें। और प्रधानमंत्री जी का और रेलवे मंत्री जी का इस पे बहुत बड़ा बिल्कुल सही सोच है कि हम इंडियन इंजीनियरिंग टैलेंट को पूरी तरह से यूज करेंगे।
जी आ, बिल्कुल माथुर साहब, अगर देखा जाए तो हाल के वर्षों में आधुनिक दिशा में रेलवे तेजी से बढ़ा है। बात चाहे अगर दुर्घटनाओं की की जाए या तीव्र गति से जो ट्रेनें चलें उसको लेकर की जाए या रेल पटरियों को और आधुनिकीकरण की की जाए, तो एक आधुनिक आधुनिकीकरण की छाप अधिक देखने को मिल रही है।
बिल्कुल, जैसे आपने कहा वंदे भारत, ये देखिए पूरी तरह से इंडिया में डिजाइन हुई है और प्रधानमंत्री जी ने उन अधिकारियों को बहुत उनको अप्रिशिएट करा, उनको अवार्ड दिए गए हैं। इसी तरह से हाई स्पीड रेल जो है, बुलेट ट्रेन, उसका काम बहुत लीडिंग इंडिया की कंपनीज हैं वो काम कर रही हैं। वित्त पोषण जापान से हो रहा है, लेकिन पूरी टेक्नोलॉजी हमारी इंडियन है और वो 500 किलोमीटर की एलिवेटेड हाई स्पीड ट्रेन जो 300 किलोमीटर की गति से चलेगी वो भी अब गति पकड़ रही है। अरे रीजनल जो रेलवेज की भी प्रधानमंत्री जी ने बात करी, और मेरठ से सराय रोहिल्ला, सराय काले खान, वो बहुत बढ़िया इतनी तीव्र गति से वो national capital region transport corporation corporation है, उनके लीडरशिप ने, उनके अधिकारियों ने इतनी फास्ट गति से, हम लोग सब अचंभित हैं कि वो पूरी ट्रेन की पटरी करीब करीब रेडी हो रही है, दो दो एक साल में उसका भी ट्रायल रन तो अभी तुरंत हो जाएगा और वो डिलीवर, तो दिल्ली से मेरठ कनेक्टिविटी, दिल्ली से अलवर राजस्थान, और ये रीजनल रेलवेज जो हैं, बंबई का हम लोग देखते थे उदाहरण, कितने 50-60 साल पहले बंबई को गति मिली थी सबर्बन ट्रेन से, लेकिन और कहीं देश में हम लोग ला ही नहीं पाए। अब पिछले 5 सालों में इतना बड़ा बदलाव है, मेट्रो की भी लगभग आठ नौ सौ किलोमीटर मेट्रो के प्रोजेक्ट्स तो बिल्कुल तरह से एक तरह से चालू हो गए हैं, दिल्ली में सबसे ज्यादा है, लेकिन और लेकिन छह साढ़े छह सौ किलोमीटर के मेट्रो और शहरों में एडवांस स्टेज पे आ रहे हैं।
जी।
तो बहुत जल्दी आप देखिएगा आने वाले 2-3 सालों में सभी शहरों में कोई ना कोई मेट्रो, चाहे वो वाटर मेट्रो हो, चाहे रोपवे से कनेक्टेड हो, चाहे वो ट्रैम का जो सिस्टम है जिसको नियो मेट्रो लाइट कहते हैं, मेट्रो नियो कहते हैं, नासिक में उसका प्रयोग हो रहा है, और गोरखपुर में और जम्मू में, श्रीनगर में, उसमें भी सस्ती टेक्नोलॉजी, अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी, सब कुछ make in India and made in India.
जी।
और हम लोग इंडिया ही में नहीं, ये हमारा एक्सपोर्ट पोटेंशियल भी बन रहा है। ऑलरेडी डीएमआरसी और राइट्स और लीडिंग इंडियन कंपनी, सीजी एक कंपनी है, मैं जुड़ा हूं उसके साथ, वो कंपनी पूरी दुनिया में हमारी टेक्नोलॉजी, अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी ट्रांसपोर्टेशन के सेक्टर में उसकी धूम मचेगी, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है।
जी बिल्कुल, बात टेक्नोलॉजी की हो या बात नई विकास योजनाओं की, कश्मीर से लेकर केरल तक रेलवे की तस्वीर तेजी के साथ बदली है। आधुनिकीकरण तेजी के साथ रेलवे का हुआ है। बात चाहे vande bharat train की हो, मेट्रो की हो या देश की पहली वाटर मेट्रो की हो। आ, प्रोफेसर राव साहब, अगर बात रिफॉर्म की, परफॉर्म की और ट्रांसफॉर्म की कही जाए तो शायद मेट्रो का जिस तरह से रिफॉर्म हुआ है, शहरों का हो रहा है, उसकी एक अद्भुत कहानी देखने को मिलती है। आप कैसे इस बदलाव को देख रहे हैं और आर्थिक दृष्टि से और यातायात की दृष्टि से कितना बड़ा परिवर्तन देखने को मिल रहा है?
जी, हमारे देश में सबसे पहले जब कलकत्ता में मेट्रो आया था तो हमने सोचा है कि ये हो सकता है कि बाकी शहरों में भी आएगा, लेकिन काफ़ी गैप था और कुछ नहीं हुआ कहीं पे। लेकिन जब दिल्ली में पहली बार जब मेट्रो आया था, हम हमें एक बिल्कुल मॉडर्न टेक्नोलॉजी हमें दिया गया था और तब भी हमें काफ़ी संकोच था कि एक छोटा सा लाइन रोहिणी तक जो लाइन डाला हुआ था वेस्ट दिल्ली में, तो हमने सोचा कि एक लाइन डालने से इसमें क्या फ़र्क पड़ने वाला है। लेकिन आज की तारीख में अगर देखें तो पूरा सिर्फ दिल्ली ही नहीं, लेकिन गुड़गांव, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, हर जगह पे मेट्रो फैला हुआ है। इतने सौ के ऊपर स्टेशन है और आज की तारीख में हम without metro we cannot imagine public transportation. तो इतने सारे लाखों लोग रोज़ मेट्रो में जाते हैं, तो अगर ये लोग अगर मेट्रो नहीं होता आज की तारीख में तो हमारा सड़कों का क्या हाल हो सकता है, आज हम इमेजिन नहीं कर पाएंगे। तो आजकल बसें काफ़ी खाली चल रहे हैं, तो मेट्रो एक इतना एफिशिएंट ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, बिल्कुल समय पे आती है, समय पे जाती है और इसमें सेफ्टी, सिक्योरिटी, कन्वीनियंस, इतनी सारी चीज़ें हैं। तो ये पूरा लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर दिया है। तो बिना थके हुए, आराम से, बिना धक्के खाए हुए आप अपना घर से दफ्तर जा सकते हैं, दफ्तर से घर वापस आ सकते हैं। और जो बिज़नेस कर रहे हैं, जो कॉलेज जा रहे हैं, जो बच्चे हैं, सब लोग आराम से एक जगह से दूसरी जगह तक आप ट्रैवल कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि जो इसमें पोल्यूशन का जो जो जितने गाड़ियाँ कम हो गए हैं, क्योंकि कई लोग जो पहले कार में आते थे वो आजकल मेट्रो में आ रहे हैं, क्योंकि जितने लाल बत्तियों पे आपको रुकना पड़ेगा अब वो सब ख़त्म हो गया है, तो आराम से मेट्रो लेके जा रहे हैं। थोड़ा बहुत जो अभी दिक्कत लोग फेस कर रहे हैं वो लास्ट माइल कनेक्टिविटी का, लेकिन वो लास्ट माइल कनेक्टिविटी का भी अभी जैसा माननीय प्रधानमंत्री जी ने अभी बताया है कि अलग अलग तरीके से उसको भी जोड़ने का कर रहे हैं। तो ये एक लंबा प्रयास है, ये एक दिन में नहीं बना है। जैसे दिल्ली में पहले एक ब्लू लाइन आया, फिर दूसरा रेड लाइन आया, फिर अलग अलग, अब इतने सारे लाइन आ गए हैं, तो इसमें काफ़ी समय लगेगा, लेकिन काफ़ी तेज़ी से ये मेट्रो का नेटवर्क एक्सपेंशन हो रहा है। और बाकी शहरों वाले सोच रहे थे कि हमारे शहर में कब आएगा। अब ऑलरेडी देखिए कि इतने सारे शहरों में, कम से कम 25 शहरों में अभी मेट्रो का ऑलरेडी चलना शुरू हो गया है। कई जगह पे काम काफ़ी तेज़ी से चल रहा है। तो मैं मानता हूँ कि ये हमारा पूरा लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर दिया है। जिस तरीके से हम काम करते हैं, जिस तरीके से हम चलते हैं, तो हमारा जो efficiency, working efficiency in the office या इन द कॉलेज, उसको काफ़ी बड़ा बढ़ा दिया है। तो और और ऑयल कंजम्पशन, क्योंकि ये बिजली पर चलती है मेट्रो ट्रेन जो है, तो इसलिए हमारा फॉसिल फ्यूल डिपेंडेंसी भी काफ़ी कम हो गया है और पोल्यूशन कम हो गया है।
जी,
तो इसके वजह से काफ़ी बदलाव आ चुके हैं। और जो मेट्रो स्टेशंस के आसपास जो है प्रॉपर्टी वैल्यूज़ बढ़ने लगे हैं, तो ट्रांसिट ओरिएंटेड डेवलपमेंट का एक कॉन्सेप्ट भी लाए हैं। तो पूरा शहरों का विकास करने का एक जो तरीका है और शहरीकरण का जो एक प्रक्रिया है, उसमें काफ़ी बदलाव आ गया है।
जी,
तो ये एक ट्रांसफॉर्मेशनल अर्बनिज्म की तरफ अभी भारत देश को हम ले जा रहे हैं, क्योंकि अभी तकरीबन अभी 2021 का सेंसस अभी फिगर्स आया नहीं, लेकिन अंदाज़ा ये है कि आ, कम से कम 40 प्रतिशत जो है इंडियन पॉपुलेशन अभी शहरों में ऑलरेडी बस चुके हैं। और बहुत ही जल्दी आ, आ, हो सकता है कि half of India is going to live in urban India.
जी,
देश का आधा जो पॉपुलेशन है वो शहरों में बसेगी। तो अगर शहरों में बसे इतने सारे लोग आएंगे तो ये कहाँ रहेंगे और कैसा मूव करेंगे, उनका अर्बन मोबिलिटी का जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होने वाला है। जो हिल एरियाज़ हैं वहाँ पे आप इस तरीके से आप ट्रेन नहीं चला सकते हैं, तो वहाँ पे रोपवे कर सकते हैं। जो भारतमाला एक स्कीम जो प्रधानमंत्री जी ने प्रोजेक्ट लाए हैं, तो कई जगह पे आप रोपवेज कर सकते हैं।
जी, प्रोजेक्ट है जी।
और रोपवेज और बसवेज और ट्रैमवेज की बात हमने नहीं किया है। Tram is another very good alternative जो काफ़ी सस्ता पड़ेगा। तो ट्रैम का भी बात चल रहा है कि कई जगह पे आप लास्ट माइल कनेक्टिविटी आप ट्रैम से दे सकते हैं, इलेक्ट्रिक कैब्स के तरीके से।
कनेक्टिविटी के लिहाज से बहुत कुछ हुआ है, बात चाहे सड़कों की हो, बात चाहे रेलवे की हो, देश को जोड़ना और यातायात की दृष्टि से सुविधा अधिक से अधिक लोगों को मिले, ट्रांसपोर्ट की सुविधा मिले, इस पहलू को आप कैसे देखते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल
कितना बड़ा बदलाव आप देख रहे हैं?
ये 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 बदलाव काफ़ी है और काफ़ी अभी आने वाला समय में काफ़ी और बदलाव हमें देखने को मिलेगा। अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का ऑलरेडी हमने शुरू कर दिया है और।
जी जी, जाहिर जाहिर तौर पर प्रोफेसर राव साहब, क्योंकि कनेक्टिविटी का मुद्दा है और कनेक्टिविटी जब अच्छी होती है तो उससे देश की अर्थव्यवस्था को फायदा होता है। ईज ऑफ लिविंग के लिहाज से जो मेट्रो सेवाएं हैं उससे शहरों के विकास में मदद मिलती है, आम आदमी को फायदा होता है। आप दोनों ने इस कार्यक्रम में भाग लिया, Sansad TV से बात की, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो आज इस कार्यक्रम में इतना ही, मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।